सारे भाण भाइयों ने राम राम भाई। मैं थारा भाई नरसिंह प्रजापति सिवानी और थम देखने लग रहे हो NPS NEWS। भाई NPS NEWS ना करे कंफ्यूज। तो फिलहाल आपा खड़े हाँ सिवानी उपमंडल के धूलकोट गांव में। धूलकोट गांव में संत रामदास जी का आश्रम है। आज अपना आश्रम में लेके चलांगे, निर्माणाधीन आश्रम में। आप जैसे भाइयों के सहयोग की जरूरत है ताकि वहाँ बढ़िया आश्रम बन सके और बहुत ही मतलब दुखिया लोग वहाँ आते हैं, उनका दुख दर्द दूर होता है। वहाँ महाराज जी भी हैं, महाराज जी तो भी आपने मिलावांगे। तो फिलहाल मैं कैमरामैन तक कहूँगा आयो एक बार दिखा दे भाई, ये पानी की टंकी के ऊपर लिख रखा है रामदास आश्रम, रामदास महाराज धूलकोट वाले। यानी कि यो कच्चा रास्ता आप देखने लग रहे हो, यो जान लग रहा है रामदास जी आश्रम ने। और इस साइड जो आप ये रास्ता देखोगे, यो रास्ता धूलकोट से और रुपाना की तरफ जा रहा है। यो इस साइड जो रास्ता है ये धूलकोट से रास्ता आ रहा है और यो रुपाना की तरफ गया। तो यहाँ से यो कच्चा रास्ता जो इस साइड ने जावे है, यानी कि इस जगह से 500 मीटर की दूरी पर संत रामदास जी का आश्रम है। तो एक भाई साहब हमारे साथ मौजूद है, इनसे पूछांगे। राम राम भाई साहब।
राम राम भाई साहब।
तो यानी कि ये संत रामदास जी का आश्रम को यो ही रास्ता जाता है,
हाँ जी भाई साहब, ये कच्चा रास्ता ये जावा 500 मीटर है भाई साहब।
कितनी दूर पड़ जाता है आश्रम? 500 मीटर। तो आप भी हमारे साथ चलना, हम चलांगे। अब आपको लेके चलता हूँ आश्रम की तरफ। तो भाई अब हम चल पड़े हैं संत रामदास जी के आश्रम की तरफ। आप देखने लग रहे हो यो कच्चा रास्ता आश्रम की तरफ जा रहा है। अब आपको सीधे आश्रम में लेके चलते हैं, बने रहियो हमारे साथ। और वही वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दियो ताकि और भाइयों ने पता लगे और यहाँ सहयोग कर सके। तो अब भाई आपको आश्रम में लेके आ गए हाँ। आप देखने लग रहे हो ये, मैं कैमरामैन से कहूँगा एक बार बोर्ड दिखा दे भाई, संत रामदास जी आश्रम, संस्थापक रामदास जी महाराज है। तो किसी दानवीर ने भाई ये ईंट गिरवा दी है, यहाँ पानी की टंकी का निर्माण होगा। किसी दानवीर ने क्रेशर गिरवा दी, कोई दानवीर सीमेंट देगा। जैसे मतलब आप लोग सहयोग करोगे उस तरह मतलब यहाँ पर एक बढ़िया आश्रम बन के तैयार हो जाएगा। फिलहाल यहाँ पे एक कमरा है, मैं कहूँगा कैमरा मैन तो एक बार दिखा दो भाई। 30/12/2021 को इस कमरे का निर्माण कराया गया। और आप देख सको भाई यह जगह भी किसी ने दान में दी है। तो भाई अपना जो भारत देश जो है वो यानी कि दानवीरों का देश है, यानी कि रातों रात बेरा को नहीं के बनवा दे। तो अपना जो भारत देश एक दानवीरों का देश है। तो सभी भाइयों तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ सहयोग करें ताकि यहाँ एक बढ़िया आश्रम बन सके। और महाराज जी ने इसकी शुरुआत की है, महाराज जी की भी हम विचार ले आएंगे, महाराज जी से ही बात कराएंगे। मैं कैमरा मैन तक कहूँगा एक बार अंदर आ जा भाई। तो 2 4 5 भगत यहाँ बैठे भी हैं, तो कोई बात को नहीं, इस साइड आ जा। तो महाराज रामदास जी हमारे साथ हैं। ओम नमो नारायण जी।
ओम नमो नारायण जी।
तो महाराज जी आश्रम में आप बैठे हो, आज हमारे ही बड़े भाग हैं कि हमने भी आपके दर्शन हो गए आश्रम में चल के आगे। तो किस तरह की शुरुआत करी, कब इसकी नींव धरी, आप बताओ।
नींव तो जी इसकी पीछे से तीन महीने पहले, चार महीने पहले रखी गई थी। और नीम धरने के बाद में धीरे धीरे भक्तों ने यो थोड़ा मुद्दा सा उठाया, भाई यो आश्रम है, भाई अच्छी जगह है, भाई हम सहयोग करा, उस तरीके से चलता आवे है।
तो यानी कि भक्तों का आवा, आवागमन भी उरे है खूब।
हाँ जी है है।
तो यानी कि कोई सत्संग का प्रोग्राम भी यहाँ होता होगा महाराज जी।
हाँ जी, ग्यारह तारीख को, हर महीने ग्यारह तारीख को।
तो जी हर महीने की ग्यारह तारीख की सत्संग के लिए क्यों चुनी आपने?
ये जी हमारे जो गुरु जी है ना, सुरतादास जी, उनने जिस दिन चोला दिया था ना, जो आशीर्वाद दिया था महाराज नाते का, उनकी रखी हुई है।
जी जी।
और उस गुरु महाराज का कहने का मतलब कौड़ी बात का हम पालन कर दिया वहाँ। हाँ जी।
तो महाराज जी पंथ की जहाँ बात करूँ कौन से पंथ से आते हो आप?
देखो, पंथ तो सभी के सभी एक है, वो तो आप अपना सोचने का फर्क है, हाँ नजरिया है।
जी। हाँ अपना अपना नज़रिया है। जी।
पंथ सभी के सभी एक है, वैसे कबीर पंथी बोलते हैं, लेकिन मैं तो सभी पंथ एक मानू हूँ।
कबीर पंथ जी। एक मान।
क्यों सत्संग के जो विचार हो ना, वह एक ही वो है, वो तो आप अपना समझने का फर्क हो।
जी जी। समझने का फ़र्क होगा जी। तो ये महाराज जी ने बहुत ही बढ़िया बात बताई भाई। तो यानी कि महाराज जी सत्संग भी यहाँ पे हुआ है, भगतों आवागमन भी यहाँ पे खूब है। तो हमारे चैनल के माध्यम से आप क्या अपील करना चाहोगे भाई, लोग यहाँ किस तरह सहयोग करें?
भाई हर तरीके का, जैसे पानी का है या कोई बिजली का है या और सहयोग है, जिस तरह चार दीवारी है और है, सहयोग आश्रम में सभी प्रकार का होना चाहिए।
तो महाराज जी वीडियो देख के भाई ऐसी बात को नहीं, मेरे को पूरी पूरी उम्मीद है कि सहयोग करें भी गए। तो लेकिन आगे का क्या प्रावधान है, क्या बनाना चाहो आप?
देखो, जैसे बाहर भीतर तो भगताओं है, सत्संग वो है, इब गर्मी है, इब तो चलो रात को हो जाए, दिन दिन को तो को नहीं हुआ, रात को हो जाए सत्संग कोई दिक्कत को नहीं आवे। सर्दी के टाइम में दिक्कत आवे है, फिर सर्दी के टाइम में कोई झड़का मौसम हो जाए तो आड़े कोई बीस तीस फुट का जो होल होना है वो तो उसमें दिक्कत को नहीं आवे, बस यह बात है।
हाँ तो फिलहाल मैं देखना रहा महाराज जी की लैटरिन बाथरूम की भी सुविधा को नहीं, वह भी होनी ज़रूरी है। पानी के लिए कुंड का निर्माण भी आप करना चाहो हो तो मतलब ये सुविधा तो भाई मैं आप सभी तक कहूँगा कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दियो, क्योंकि आप लोगों के ऊपर उम्मीद जो है वो एक उम्मीद बड़ी चीज़ है और उम्मीद के ऊपर ही दुनिया कायम है।
हाँ जी हाँ।
तो भाई आप लोगों से मेरे को इतनी उम्मीद है कि आप बढ़ चढ़ के सहयोग करोगे। तो महाशय जी सतीश पेंटर जी भी जुड़े हुए हैं, ये भी हमारे साथ आ रहे हैं, समय समय पर हम इनसे मिलते रहते हैं, आज भी दो बात करांगे हम इनसे। तो नमस्कार महाशय जी।
राम राम जी सारे ने।
तो जी आश्रम में आप भी चल के आ रहे हो और मैं डेली फेसबुक पर व्हाट्सएप पे पोस्ट भी आपकी देख रहा हूँ कि आप भी आश्रम के ऊपर अपना तन मन धन अर्पण कर रखा है। तो क्या कहना चाहोगे आश्रम के बारे में, क्या प्रावधान आ गया, क्या बनाना चाहते हो यहाँ पे?
ऐसा है जी, जो आश्रम में जो कुछ बनाना चाह रहे हैं, एक तो बहुत सी चीज़ों की यहाँ कमियाँ हैं।
जी।
कि जैसे एक, एक तो अभी पानी की जो टंकी वगैरह है या पानी की सुविधा नहीं है। अब जैसे आने जाने वाले ये कच्चा रास्ता है यहाँ का, ये तीन से चार गाँव को जोड़ता है। और जो सिवानी से अगर हम धुलकोट आते हैं तो ये दो से तीन ही किलोमीटर पड़ता है और दोबारा दूसरी साइड से घूम के आते हैं तो करीबन पंद्रह किलोमीटर पड़ता है ये। इसलिए जो ज़्यादातर जो आवागमन है वो इधर से ही रहता है। फिर जो खेत में जो काम करने वाले लोग हैं, अब जैसे कोई भी पशु है, जैसे ऊँट है, बैल है या बकरी है, तो उनका इधर कोई पानी पीने का मतलब साधन नहीं है। इसलिए हमने कमेटी की तरफ से सारे ने ये सोचा था कि भी एक पानी का कुंड का निर्माण हो जाए या पानी की टंकी का जैसे भी वो हो जाए। फिर दूसरा, फिर लेटरिन बाथरूम की थोड़ी सी दिक्कत है, क्योंकि अब जैसे सत्संग वगैरह होता है तो जो लेडीजें हैं उनको बड़ी दिक्कतें आती है, मतलब पेशाब पानी की जो भी है, तो उसमें वो कर रहे हैं। और रही बात पोस्ट की, तो जी ये जो संत रामदास आश्रम सेवा समिति जो कमेटी है, तो मैं उसका प्रधान भी हूँ।
अच्छा जी,
तो इसलिए थोड़ा हमारा फ़र्ज भी बनता है। और फिर भाई सोशल मीडिया पे चार लोग जाना है तो हम ये चाहे कि भाई उस चीज़ का हमें बेनिफिट मिले, क्योंकि जान पहचान के बगैर कोई दान भी नहीं करता। क्योंकि बहुत से लोग ऐसे भी हैं भाई ये सोचते हैं कि भाई इन्होंने तो हो सकता है ये फेक है, झूठे है, ये भी है।
कौन करता है? हाँ भी लोग यानी कि फूंक फूंक के दान करते हैं, वो भी ऐसे देखते भाई कोई पैसे का मिसयूज ना हो जाए।
हाँ, अब जैसे बहुत से लोग ऐसे हैं जो सौ रुपये भी डालते हैं तो भी हो सकता है कि वो डिटेल मांगेगी इस चीज़ की, भाई आश्रम कहाँ है, किस तरीके से है, किस चीज़ का आश्रम है, कहाँ है।
बिल्कुल जी।
तो थोड़ा सा ये है। और आज आपका बड़ा बड़ा धन्यवाद है कि आपने आश्रम की पूरी वीडियो पीछे से लेके आगे तक सारी बना दी, महाराज जी के भी विचार रखे हैं।
तो जी थोड़ा सा आप हमारे दर्शकों को बता दो कि आश्रम कहाँ से आवे, कौन सा रास्ता सही रहेगा, आप एक बार बता दो थोड़ी सी।
ये ऐसा है जी, मतलब सिवानी से अगर हम रूपाना साइड से आते हैं तो ये जो कोर्ट से अगर रोड चलता है सिवानी कोर्ट के सामने से, तो वो रूपाना आएगा, रूपाना से फिर धुलकोट जो रोड आता है पक्का, तो उस पर पानी की टंकी बनी हुई है, तो इधर से भी हम आ सकते हैं।
सिवानी से। हम्म हम्म। हाँ वो हमने वीडियो में सारा रास्ता दिखा दिया।
आपने दिखा दिया वो।
अगर मतलब खेड़ा होके आना हो तो खेड़े से धुड़कोट रोड पर आके धुड़कोट।
हाँ, खेड़ा से फिर धुलकोट होके आ सकते हैं हम। और अगर इधर से आना चाहें तो ये कच्चा रास्ता है, सिवानी से धुलकोट आता है तो ये कच्चे रास्ते के ऊपर है, ये तीन किलोमीटर के करीब पड़ता है।
तो जी मैं कहूँगा कि आश्रम का कोई अकाउंट नंबर हो, क्योंकि आजकल दानवीरों की भी कमी नहीं है। ऐसे लोग हैं मतलब अपनी वीडियो देख के भी अकाउंट में सीधा पैसा डलवा सकते हैं, धर्म कर्म वाले लोग हैं, तो कोई अकाउंट नंबर है तो आप बता दो, या फिर वीडियो के ऊपर हम अकाउंट नंबर डाल देंगे।
अब जी देखो, दानवीरों की तो हम कमी कह ही नहीं सकते, क्योंकि ये तो एक संत महात्माओं का देश है।
बिल्कुल जी बिल्कुल।
अब जै जितने भी जो हुए हैं यहाँ पे पहले, अब जैसे महात्मा बुद्ध जी को ले लो आप, पूरा विश्व जानता उनको। और उनके बाद में जैसे कबीर दास जी हुए, रविदास जी हुए, और बड़ा संतों का देश रहा है ये। और रही बात जी दानवीरों की, दानवीरों की तो पहले से भी कमी नहीं है। जैसे आज हरिश्चंद्र का नाम सुनते हैं और कर्ण का नाम सुनते हैं, भामाशाह का नाम सुनते हैं, तो आज वो हमने देखे नहीं है, उनका नाम चला आ रहा है तो वो मतलब दान किया करते, इसलिए ना उनका चल रहा है।
जी जी, इसलिए नाम चले आ रहा है।
और ये जो अभी हमने जो आश्रम का अकाउंट है वो तो अभी खुलवाया नहीं है, उसको सोच रहे हैं खुलवाने के लिए, लेकिन फिलहाल तो जो पर्सनली जो मेरा अकाउंट नंबर है उस अकाउंट में ही पैसे आते हैं।
अच्छा अच्छा।
ये गूगल पे भी है नंबर और फ़ोन पे भी है।
फ़ोन पे भी है, फ़ोन पे भी है।
ये है अठानवे एक सौ बीस सतहत्तर छः सौ चवालीस, nine eight one two zero double seven six double four.
तो भाई ये नंबर आप भी नोट कर लिया, यानी कि गूगल पे भाई कोई करवाना चाहे या फ़ोन पे करवाना चाहे, दोनों पे नंबर चलता है। और यहाँ मतलब संत रामदास आश्रम समिति के जो प्रधान है ये मतलब सतीश जी, तो इनका ये अकाउंट नंबर है और आप इन नंबर पे बात भी कर सकते हो। अगर कोई आपको कोई जानकारी लेनी है तो आप बात भी कर सकते हो। तो भाई इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दियो ताकि और भक्तों को भी मतलब पता लगे और मतलब आश्रम को भी बेनिफिट हो और भक्तों को भी बेनिफिट हो, क्योंकि यहाँ आने से मतलब जो भी कोई आता है, किसी की दुख तकलीफ हो, कोई दर्द हो, तो वही भाई दूर होता है। देखो गुरु जी की ऐसी कृपा है यहाँ पे। तो वही ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कर दियो। मैं थारा भाई नरसिंह प्रजापति सिवानी, सारे बाण भैया ने राम राम।